नमस्कार साथियों, आपके अपने YouTube channel Maharia classes पर मैं yogesh maharia आप सभी लोगों का तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन करता हूं। साथियों, हम बात कर रहे हैं rajasthan की फ्लेगशिप योजनाओं की। इसी के अंतर्गत आज हम बात करेंगे एक और योजना, यानी कि हम बात करें jan suchna portal. तो साथियों, jan suchna portal से बनने वाले सभी सवालों को इस कक्षा में कवर किया गया है और पिछले विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए बहुत सारे प्रश्न jan suchna portal से पूछे गए। आगामी आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से ये बहुत ही महत्वपूर्ण योजना है, तो कक्षा को अंत तक जरूर देखिएगा और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, इससे बनने वाले सभी प्रश्नों को कवर करते हैं। सबसे पहले बात हम करें jan suchna portal. तो देखिए साथियों, पहला ही प्रश्न हमारा बनता है कि साहब jan suchna portal जो है कब प्रारंभ किया गया, कब इसकी शुरुआत की गई। तो साथियों तेरह दिसंबर, माफ कीजिएगा तेरह सितंबर, तेरह सितंबर 2019 को jan suchna portal की शुरुआत होती है। और jan suchna portal को शुरू करने का उद्देश्य क्या था या क्या ऐसी आवश्यकता पड़ गई कि इसको शुरू किया गया? तो साथियों देखिए, इसका उद्देश्य है सोशल ऑडिट के साथ साथ आम जन को आसानी से सुविधा या सूचना उपलब्ध करवाना। तो देखिए सिंपल सा आपके सामने क्या jan suchna portal का काम क्या है भाई, अगर आपसे पूछ लिया jan suchna portal का कार्य है सूचना उपलब्ध करवाना है, ठीक है। चलिए आगे देखिए, इसमें कुछ महत्वपूर्ण बिंदु दिए गए हैं जहां से आपके संभावित प्रश्न बनने की प्रबल संभावना है। देखिए, सूचना के अधिकार अधिनियम 2005, पहला ही प्रश्न आपसे पूछ लिया जाएगा कि भाई सूचना का अधिकार अधिनियम कब बना। कारण देखिए, जहां पर rajasthan की प्रशासनिक व्यवस्था की बात आती है और जहां राज्य सूचना आयोग का नाम आता है, वहां पे सूचना का अधिकार अधिनियम आपके लिए अनिवार्य हो जाता है। सामान्य रूप से यह तो पता होना चाहिए कि कब बना, ठीक है। और अगर आप ज़्यादा इसके बारे में जानना चाहते हैं तो आपके इसके लिए अलग से आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, वहां पर आप राज्य सूचना आयोग पूरा पढ़ सकते हैं साथियों। तो चलिए, और सूचना का अधिकार अधिनियम भी अलग से पढ़ सकते हैं। देखिए, सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 की धारा 4(2, स्पेशली कौन सी धारा है, धारा 4(2 को क्रियान्वित और प्रभावी करने के लिए jan suchna portal बनाया गया। तो यहां से आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 की धारा 4(2 को प्रभावी या क्रियान्वित करने के लिए किसका क्रिया, कि, किस कौन सा जो है क्रियान्वित करता है, तो jan suchna portal, ठीक है। इसको उल्टा भी पूछा जा सकता है कि jan suchna portal सूचना के अधिकार अधिनियम की किस धारा को क्रियान्वित करता है या लागू करता है, प्रभावी करता है, तो धारा 4(2, ठीक है। यहां से प्रश्न दोनों प्रकार से आपसे पूछा जा सकता है, तो आप इसको अंडरलाइन कर लें, ये दोनों ही काफी महत्वपूर्ण हैं, ठीक है। 2005 की धारा 4(2, सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 की धारा 4(2 को क्या करता है, क्रियान्वित करता है, प्रभावी कर रहा है। यानी कि सूचना के अधिकार अधिनियम का काम क्या है साथियों, आपने राज्य सूचना आयोग पढ़ा होगा, वहां आपने देखा होगा कि सूचना, राज्य सूचना आयोग का कार्य लोगों को सूचना उपलब्ध करवाना है। तो राज्य सूचना आयोग कहो या केंद्रीय सूचना आयोग कहो, दोनों का गठन सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के अंतर्गत होता है।
इसलिए हम बात करें सूचना के अधिकार अधिनियम का कार्य ही लोगों को सूचना उपलब्ध करवाना है, इस अधिनियम के में गारंटी दी गई है, ठीक है। तो कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो यह आपके लिए महत्वपूर्ण हो जाता है। अगला देखिए, जवाबदेही कानून इंपॉर्टेंट है साथियों। जवाबदेही कानून कब आया था? 2019 में। जवाबदेही कानून को बजट 2019 में प्रस्तावित किया गया था, जिसके अनुसार विभागों के अधिकारियों को जिम्मेदारी की बाध्यता दी जाए जिससे विभिन्न विभागों के अधिकारी पाबंद हों, ठीक है। जवाबदेही कानून क्या था? देखो साथियों, जवाबदेही कानून बजट 2019 में प्रस्तावित किया गया। एक प्रश्न तो आपकी ये बनता है, जवाबदेही कानून का मतलब ये है कि संबंधित विभाग से अगर कोई जानकारी मांगी जाती है तो संबंधित विभाग के जिस अधिकारी से जो जानकारी मांगी गई है उसके द्वारा वह सूचना या जानकारी उपलब्ध करवाई जानी चाहिए। लेकिन आपने कई बार देखा होगा कि अधिकारी ना नुकुर कर जाते हैं कि कल आना परसों आना, इस प्रकार से आपके साथ क्या करते हैं, टालम टोल कर जाते हैं और आपको कहते हैं गोपाल बना दिया जाता है। तो कुल मिलाकर यहाँ ये कहा गया है कि जवाबदेही कानून, सीधे तौर पे अगर हम बात करें, जवाबदेही कानून में ये सुनिश्चित किया गया, बाध्य किया गया कि भाई आप जो जन जनसाधारण के लिए सूचनाएं उपलब्ध होनी चाहिए उसके लिए व्यक्ति को दर दर ना भटकना पड़े। और इसी को प्रभावी करने के लिए क्या किया गया, सभी विभागों के अधिकारियों को पाबंद किया गया कि आप एक काम कीजिए, हम एक पोर्टल बना रहे हैं जिसका नाम होगा jan suchna portal, आप इस पे सामान्य जानकारी अपलोड कर दीजिए। जब भी व्यक्ति को आवश्यकता होगी इस पोर्टल पर जाएगा, उस संबंधित योजना का संबंधित विभाग पर क्लिक करेगा और वो सूचना अपनी क्या करेगा, वन क्लिक पे प्राप्त कर लेगा साथियों। तो ये आपके सामने jan suchna portal का कार्य है। और इसी में देखो, jan suchna portal उसी कानून के तहत निष्पक्ष सूचना आमजन को उपलब्ध करवाता है, जो मैंने अभी आपको बताया। तो साथियों, इसी के साथ आज की ये आपकी ये आपकी कक्षा समाप्त होती है। और अगर मैं आपसे बात करूं, अगर आप हमारे YouTube चैनल पर नए हैं तो आज ही हमारे YouTube चैनल को Subscribe कर लें, साथ ही में बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करें, अपने सभी दोस्तों के साथ Share करना ना भूलें। मैं आपके उज्जवल भविष्य की कामना के साथ आपसे विदा लेता हूं। जय हिंद, जय भारत।